मनपा के बी विभाग शहर में अवैध निर्माण से लेकर अतिक्रमण आम हो गए हैं। ये खबर आपको चिंतित कर सकती है कि ये है कि अपने शहर में अवैध निर्माण की बाढ़ सी आई हुई है। न निगरानी तंत्र एक्टिव है, न ही आला अधिकारी। कभी कभार कोई एक्शन लिया भी गया तो सिर्फ खाना पूर्ति के लिए निराश नागरिक डोंगरी पुलिस थाने तो कभी मनपा के बी विभाग कार्यालय या तो ट्विटर पर मुनादी कर रहे हैं, फिर भी कोई फर्क क्यों नहीं पड़ रहा। ऐसा लगता है मानो मनपा के बी विभाग कार्यालय अफसरों ने कुछ न करने की कसम खा रखी हो। संपर्क पोर्टल शिकायत पर कागजी प्रक्रिया पूरी की जाती है। अधिकतर मामलों में मौके की स्थिति देखनी ही होती है। महापौर व आयुक्त इस पर भी कागज व मौके की रिपोर्ट तैयार होती है। सामान्य शिकायतें कोई डाक के जरिए, ईमेल के जरिए या सीधे आकर शिकायत देता है तो वह संबंधित सेक्शन तक जाती है, फिर समय मिलता है तब देखते हैं और सामान्य रूप में ले लिया जाता है। ऐसे ही इस विभाग के कश्मीरी मंजिल एक सौ सड़सठ एक सौ रजबी शाह मार्ग खड़क मस्जिद बंदर डोंगरी जो दक्षिण मुंबई में स्थित है, इस इमारत के भूमि माफिया सुहेल कश्मीरी और कॉन्ट्रैक्टर अफजल बाइकवाला एवं डेवलपर्स इस इमारत की छत पर अवैध निर्माण को अंजाम दिया जा रहे हैं। कश्मीरी मंजिल के सूत्रों का कहना है कि सुहेल कश्मीरी अपनी बंदूक की नोक पर स्थानीय रहवासियों को डरा धमकाकर इस अवैध निर्माण को अंजाम दे रहे हैं। हालांकि कश्मीर मंजिल की छत पर अनाधिकृत और अवैध निर्माण किया जा रहा है। कश्मीरी मंजिल हाउसिंग सोसाइटी के सिरबैन इमारत से कुछ ही मीटर की दूरी पर है, जहां मुंबई के डोंगरी में चार मंजिला इमारत गिरी, बारह लोगों की मौत हो चुकी थी। ये कश्मीरी मंजिल इमारत इसके सिरबैन इमारत से कुछ ही मीटर की दूरी पर है। बृहन मुंबई नगर निगम बीवार द्वारा कश्मीरी मंजिल हाउसिंग सोसाइटी को जीर्ण शीर्ण घोषित कर दिया गया है तथा इस इमारत के जमींदार छत के चार किनारे पर टिन और काली तालपत्री प्लास्टिक की चादरों के बैरिकेड्स की आड़ में अपने गोरख धंधे को अंजाम दिया गया है। कश्मीरी मंजिल के स्थानीयों का कहना है कि कश्मीरी मंजिल इमारत की 100 और पूर्व की अवधि दो वर्ष है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि सुहेल कश्मीरी और अफजल बाइकवाला की साठ गांठ में मौजूदा दो मंजिला इमारत को पाँच मंजिला संरचना में बदल दिया गया है। सुहेल कश्मीर और उनके परिवार ने अवैध रूप से अतिरिक्त दो से तीन मंजिलों का विस्तार किया था। वर्तमान स्थिति में फिर से अवैध रूप इस मंजिलों का विस्तार किया गया है। सुहेल कश्मीरी पैसे और मांसपेशियों की शक्ति पर काम करता है। ये भी देखा जाता है कि सभी मनपा बी वार्ड और डोंगरी पुलिस थाने के कुछ अधिकारी, अधिकारियों, संरचनात्मक लेखा परीक्षकों और मकान मालिक के बीच मिली भगत के लिए उबालते हैं, जिनके पकड़े सुहेल कश्मीरी और अफजल ने मजबूत बनाई है, जिससे किराएदारों के और विभिन्न लोगों की शिकायतों पर नजरअंदाज किया जाए, ऐसा कुछ स्थानीय लोगों का कहना है। इससे पहले कि अतिरिक्त फ्लैट लाभ के लिए बेचे जाते हैं और निर्माण की लागत वसूल की जाती है। इस विषय की शिकायत हमारे समाचार पत्र मुंबई फाइट बैक को स्थानीय लोगों ने की थी और कुछ वीडियो छाया चित्र सौंपे और उसे प्रकाशित करने को कहा था और कार्यवाही करने की गुहार लगाई थी। हमारे समाचार।
पत्र को कश्मीरी मंजिल के नागरिकों से शिकायतें मिली। हमारी टीम ने सभी शिकायतों को संकलित किया और उन्हें 24 घंटे के भीतर कार्यवाही करने के लिए नगर आयुक्त और संबंधित बी विभागों को भेज दिया और तत्काल कार्रवाई करने की मांग की। Bureau report, MUMBAI FIGHTS BACK.